Radhe Krishna friends, happy Dhanteras. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं ओल का अचार। तो यहाँ पर हमने ओल को दो दिन पहले ला के वॉश करके साफ़ करके रख दिया था और जिस दिन मुझे बनाना था उसके एक दिन रात पहले, एक रात पहले हमने उसको अच्छे से कट करके फ्रिज में रख दिया था। इसके बाद चॉपर है हमारे पास, तो इस टाइप से देखिए हमने चॉपर से इस टाइप से पीसेस पीसेस कर लिया। आप चाहें तो कद्दूकस से इसको कर सकते हैं, लेकिन ये भी बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं, तो हमने इससे ही अच्छे से चॉप कर लिया है। और आप कद्दूकस का भी यूज़ कर सकते हैं, मेरे पास बहुत बारीक वाला था तो हमने उसका इस्तेमाल नहीं किया। तो ये देखिए हमने बहुत ज़्यादा बड़ी पीसेस नहीं, गल भी जल्दी से जाएगा। और हाँ, अगर आपको इस ये ओल का अचार बनाना है तो आप उसको सबसे पहले, जो बहुत अच्छा प्रोसेस होता है कि आप एक दिन पहले छील के रख दो, धुल के साफ़ करके, इसके बाद में आप उसको ओवरनाइट एक पीसेस पीसेस कट के रख दो तो उसमें ज़्यादा मॉइस्चर नहीं रह जाता है। और इसके बाद ये देखिए हमने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है पूरे को। इसके बाद इसमें मिलाना क्या क्या है आपको बताते चले। तो हमारे पास तीन नींबू हैं, बल्कि हमने एक और मिलाया हुआ था। तो यहाँ पर हम इसमें नींबू मिलाने वाले, तो नींबू का जूस निकालेंगे, निकालने के बाद इसमें मिला देंगे। तो ये देखिए हमने तीन नींबू नहीं बल्कि चार मिलाए थे। तो यहाँ पर हमने लास्ट में मुझे लगा था कि कम पड़ेगा तो हमने एक और मिला दिया था। मिलाने के बाद इसको कुछ नहीं तो आप कम से कम दो से तीन घंटे रख दीजिए। अगर आपके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं तो कम से कम एक घंटे, तो तब भी आप इसको नींबू के साथ ऐसे ही मिला करके रख दीजिए। हमने इसको हल्के से ऐसे टॉस कर दिया जिसमें कि अच्छे से मिल जाए। तो इसके बाद इसको प्लेट से ढक करके रख देंगे तीन से चार घंटे के लिए। मीन्स ये हमने शाम को बनाया हुआ था। इसके बाद हमने यहाँ पर लहसुन, अदरक, मिर्च, ये दो दो सौ ग्राम तीनों चीज़ हैं जो हमने ले लिया है। इसके बाद ये हमारे पास कुछ जो अचार के मसाले, यहाँ पर हमारे पास मेथी है जिसको हम रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पर सौंफ है, जीरा है, कलौंजी है, खड़ी धनिया है और राई है। इन चीज़ों को हमने अच्छे, और हमारे पास खड़ी मिर्च भी है, आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर इन चीज़ों को हमने ले लिया है और ये ड्राई मिर्च भी है, लाल वाली सूखी लाल मिर्च है। तो चलिए, जब तक हमने यहाँ पर मेथी डाल दिया हुआ है, पक रही है। आप इसको लो फ्लेम पर ही पकाइए जिसमें कि अच्छे से पक जाए, जले नहीं ऊपर से, अंदर से कच्ची रह जाएगी। तो आप इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाइए। इसके बाद मेथी हमारी देखिए बहुत अच्छे से क्रैक हो गई, उसका कलर भी बहुत अच्छा आ गया था। तो इसी प्रकार से हम रोस्ट कर लेंगे राई। इन चीज़ों को पहले इसलिए रोस्ट कर रहे हैं कि इनको मुझे दो प्रोसेस में यूज़ करना है। तो हमने सबसे पहले राई और मेथी को रोस्ट करके एक प्लेट में कर लिया साइड में। इसके बाद इन मसालों को मुझे एक में ही रोस्ट करना है। तो पहले एक एक मिनट के लिए इनको अलग-अलग करके जो जो डालते जाएंगे थोड़ा-थोड़ा चलाते जाएंगे, जिसमें कि क्योंकि अभी इस समय बारिश का मौसम हो के गया है तो हल्का सा मॉइस्चर रहता ही रहता है। तो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को धनतेरस की बहुत बहुत शुभकामनाएं और आपकी मनोकामना पूर्ण हो।
तो चलिए यहाँ पर इसके बाद डाल देंगे खड़ी धनिया। खड़ी धनिया को भी थोड़ा सा चला लेंगे। इसके बाद अगला प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पर आप बार बार आपको बता रहे हैं कि लो फ्लेम पर रखिए, थोड़ा सा टाइम लग सकता है, पाँच मिनट, सात मिनट का, कोई बात नहीं, लेकिन मसाले अच्छे से भुनना चाहिए। जो ओल का अचार है तो चल जाता है, सालों साल चलता है, बहुत अच्छा बनता है। इसके बाद हमने डाल दिया है अजवाइन डाल दिया है, मेथी डाल दिया है। तो यहाँ पर आपको दिखा दें कि हमारे पास ये 500 ग्राम ओल था, उसके हिसाब से हमने इतना इतना मसाला लिया था। मसाला में इसके बाद हमने लाल सूखी मिर्च डाल दिया है, इसको भी चलाएंगे अच्छे से, धीमी आंच पर भूनेंगे जिसमें कि, और इसके बाद हमने कलौंजी भी डाल दिया है, जिसमें कि इनमें एक अच्छा सा जो स्मोक आ जाए, उसके साथ साथ में अंदर से पूरे तरीके से पक जाए। तो मसाले हमारे लगभग लगभग रेडी हो चुके थे। तो चलिए इसमें करते हैं गैस को बंद, उसके बाद इनको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर हम करने वाले क्या हैं कि मुझे कुछ इसमें से खड़े मसाले डालना है। तो यहाँ पर हमने जो राई और मेथी को हटा दिया, बाकी सारे मसालों को हमने दो चम्मच भर के ले लिया है। अब इन सारे मसालों को एक साथ ऐड कर देंगे, ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर जब तक ये मसाले हमारे ठंडे होते हैं तब तक हमने सरसों का जो तेल है वो गर्म करने के लिए रख दिया है। जब तक ये गर्म होता है तब तक देख लेते हैं आगे क्या करना है। तो मसाले हमारे यहाँ पर ठंडे हो गए थे, तो ये चलिए इनको पीस लेते हैं। बिल्कुल से इनको पाउडर नहीं बनाना है, कम से कम इनको सिक्सटी सिक्सटी फाइव परसेंट पीसना है। बिल्कुल ये देखिए इसमें हल्का सा दरदरापन है और मुझे ज़्यादा बारीक नहीं करना है। उसी टाइप से क्रश क्रश्ड करने वाला पीसेंगे लहसुन, अदरक और मिर्च। तो यहाँ पर ये दो दो सौ ग्राम पूरी है, इसको भी अच्छे से हमने पहले से धुल के सुखा के तब मैंने कट किया हुआ था और रफली इसको भी चॉप करना है। आप चाहें तो इसको कूट सकते हैं ओखली में डाल कर डाल करके। तो यहाँ पर थोड़ा सा इसका झाग वाग निकलता है, तो इसकी वजह से मैंने मिक्सी में ही क्रश्ड कर दिया था इसको। तो यहाँ पर ये देखिए हमने एक प्लेट में निकाली है, कुछ मिर्च भी थोड़ी वैसी टूटी टूटी सी है, अदरक और लहसुन भी टूटे टूटे से। तो इसके बाद चलिए हमने इसको एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया था क्योंकि कांच का बाउल छोटा था। इसके बाद मिलाना चालू करते हैं मसाले। तो यहाँ पर जो मसाले हमने पीसे हुए थे ये हैं हमारे पास मसाले। तो इनमें थोड़ा सा मिर्च और लहसुन वगैरह कुछ ज़्यादा ही जाता है, आप सभी लोग जानते हैं। तो चलिए मिलाना चालू करते हैं सभी चीज़ें, ये हमें हमारे पास में। तो यहाँ पर हमने ले लिया है बाउल। बाउल में हम सबसे पहले डालेंगे खड़े मसाले जो कि हमने रखा हुआ था साइड में रख के मिलाने के लिए। तो इसको पहले से मिला लेंगे। और फ्रेंड्स एक साथ मिलाने के बाद नहीं, जो जो मसाले आप डालते जाइए थोड़ा थोड़ा सा मिलाते जाइए तो मसाले जो हैं पूरे ओल में अच्छे से मिलेंगे। और सच में एक बात बताऊँ कि अचार जो बनता है बहुत अच्छा बनता है। इसके बाद हमने एक डिब्बी भर के हींग डाल दिया था, तो हींग बहुत अच्छी है, अचारों में डालो बहुत अच्छा लगता है। वैसे भी हींग हींग के जो गुण हैं आप सभी लोग जानते हैं। तो चलिए हमने इसको हींग डाल कर भी मिला लिया है इसको अच्छे से। इसके बाद मिलाते हैं अगला जो हमने मसाले पीसे हुए थे, सूखे मसाले, अचार के मसाले, उनको मिला लेंगे। तो आपको बता दूँ, मसाले हमने ज़्यादा बनाए हुए थे क्योंकि मैं मसाले बनाकर रख लेती हूँ, कोई ना कोई मुझे काम पड़ता रहता है तो यूज़ कर लेते हैं। बाकी जितना इसमें यूज़ होने वाला है वो तो यूज़ करेंगे करेंगे। इसके बाद यूज़ करेंगे किसी और चीज़ में जो बाकी का बचेगा। तो चलिए इसको हमने अच्छे से मिला लिया है। ये देखिए बहुत अच्छे से मिला लिया है मेरे। तो यहाँ पर मेरे कुल मिलाकर के पूरा वन के जी के लगभग सामान हो गया था। फाइव हंड्रेड ग्राम तो ओल ही था। इसके बाद हमने थोड़ा और मसाला मतलब थोड़ा थोड़ा लेके मिलाते जा रहे थे। ये देखिए अचार के मसालों के बाद मिलाने के बाद इनसे मिला देंगे हल्दी। यहाँ पर हमने तीन बड़े चम्मच हल्दी मिला दिया था। हल्दी मिलाने के बाद इनसे मिलाएंगे लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर हमने थोड़ा सा ज़्यादा मिलाया था, इसका कलर भी अच्छा था और ये मिर्च जो होती है तीखी बिल्कुल भी नहीं होती है ये मिर्च। तो यहाँ पर ये देखिए, इसके बाद धनिया पाउडर हम मिला देंगे दो चम्मच और हमने साबुत धनिया तो डाली है। और ये देखिए इसके बाद इनको अच्छे से मिला लेंगे फिर से, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप एक ही साथ सारे मसाले आप डाल देते हैं फिर मिलाते हैं तो अच्छे से नहीं मिलेंगे। अगर एक एक मसाले डालते जाइए मिलाते जाइए तो बहुत अच्छे से मिलते हैं। तो फ्रेंड्स ये अचार जो बहुत लंबे टाइम तक चलता है और अच्छा भी लगता है, मुझे तो बहुत पसंद है। तो इसके बाद लास्ट में हम डाल देंगे यहाँ पर लहसुन अदरक मिर्च का जो क्रस्ट किया हुआ था उसको मिला लेंगे अच्छे से। और हाँ फ्रेंड्स, ये कम से कम इसको दस से बारह दिन के बाद खाइए, जो कि क्योंकि अगर आप पहले इसको खाना चालू कर देते हैं तो गले में इचिंग वगैरह होती है, तो थोड़ा रुक के खाइएगा। और लेकिन हाँ, बनता बहुत अच्छा है, चलता भी लंबे टाइम तक है। तो यहाँ पर इसके बाद मिला लेंगे। तो देखिए कोई कोई मिर्च जो है खड़ी दिख रही है, अच्छा लगता है। यहाँ पर नमक थोड़ा ज़्यादा ही जाता है, आप सभी लोग जानते हैं कि अचार में नमक थोड़ा सा ज़्यादा ही जाता है क्योंकि ये प्रिजर्व का काम करता है लंबे टाइम तक। तो इसको अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, ये देखिए, तो इसको अच्छे से मिलाने के बाद और फ्रेंड्स आपको ये बता दूं, इस जो अचार का प्रोसेस हो गया था पूरा मेरा एक हफ्ते का हो गया था। जिस दिन लाई थी उस दिन नहीं कुछ किया, अगले दिन मैंने धुल के साफ़ करके रख दिया। फिर उसको दो दिन पीसेज में कट करके हमने रख दिया। इसके बाद फिर हमने अगले दिन मतलब तीसरे चौथे दिन हमने बनाना चालू किया, पूरे वन वीक का प्रोसेस हो गया था। तो यहाँ पर आपने देखा हुआ तो हमने चार नींबू मिलाया ही था, तीन दिखाया था, एक का हमने और बाद में मिलाया हुआ था। इसके बाद हम यही दाल वाले अपने जो चमची होती है, करछी होती है, उसी से दो चम्मच भर के विनेगर डालेंगे। विनेगर हमारा प्रिजर्व का काम करता है, अचार को ख़राब नहीं होने देता। इसके बाद इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमने सारी चीज़ें मिला दिया है बस, और मतलब जो जितनी सामग्री थी, इंग्रेडिएंट्स थे, उनको हमने मिला लिया। मिलाने के बाद बस अचार को मिला देना है सही से, जिसमें कि अच्छे से सारे मसालों के साथ घुल मिल जाए, एक दूसरे के साथ दोस्ती प्रेम व्यवहार हो जाए, मीन्स ये अच्छे से मिल जाए थोड़ा सा।
जोक चलता है। तो चलिए फ्रेंड्स, और हाँ जाते जाते आपको बता दूँ, जो ये स्क्रीन पर जो आपको बेल आइकन दिख रही है तो आप उसको प्रेस कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ पर तेल भी हमारा पड़ चुका है और हाँ, यहाँ पर हमने लगभग 200 ग्राम हमने तेल भी डाला हुआ था, उतना ही तेल डाला था क्योंकि इससे ज़्यादा नहीं डालेंगे, आपको आगे बताने वाले हैं क्यों। तो यहाँ पर हमने इसको मिला करके रख दिया, अच्छे से मिला लिया। तो मिलाने के बाद इसको रख देंगे। तो मसाले हमारे मिल गए, कम से कम इसको हम अड़तालीस घंटे के लिए रख देंगे। और तीसरे दिन हमने देखा तो अचार हमारा सिंक हो करके इतना बचा है, जो अब इसको दो तीन दिन धूप दिखाएंगे और अचार मेरा रेडी हो जाएगा। तो वीडियो को पूरा देखना, लाइक सब्सक्राइब शेयर करना। Thank you.